हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास एट का मैथ एक्सराइज 5.1 हम पढ़ रहे थे इस एक्सराइज का हमने 1 से 7 तक कॉसन कंप्लीट कर लिया था आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिशन बॉक्स में मिल जाएगा एंड कि तुमें कौन सा त्रिक पाइथागोरस त्रिक है इन में से आपको बताना है कि इन में से कौन सा पाइथागोरस त्रिक है इसके लिए तो हमें से से पहले यह जाना हो कि पैथागोरस त्रिक होता क्या है तो यहाँ पर देखिए ऐसे तीन संख्याओं का समू जिनके दो सं पाइथागोरस ट्रिग और अगर आपको पाहे हैं अगा ये अ इस वीडियो के नीचे डिस्कृषिन बॉक्स हम दे रखा है तो आप आप इस कौसन को स्वाल पढ़ने के लिए यहां पर पाइथा गोरस त्रीक को समझ सकते हैं ऐसे तीन संख्यों का समूं जिनके दो संख्यों के वर्गों का योग तीसरी संख्या के वर्ग के योग के बरा तीन संख्यों के वर्गों का योग तीन संख्यों का समूं है और यह दो संख्यों के वर्गों का योग यहां पर दिया गया है देखिए तीन का स्क्वाइर और चार का स्क्वाइर बराबर पांच का स्क्वाइर तीन का स्क्वाइर करेंगे तो 9 होगा चार का स्क्वार करें कुछना जो कि दिय गया है इसमसको बताना है क्यों सा पैथा इंच कोस्तिख है अब यह पर हैं में री जाल मेरे संख्यां का समूर आता है और दो की यो3 में संख्या किए वड़ के बढ़ावर हो तो हो पाइथागोलस त्रीक होता है यहां पर expert करेंगे तो एक होगा दो का स्कवर करेंगे तो 4 होगा एक और 4 को जब जोरेंगे तो कितना होगी पान्च होगा तो इन दोनों को जोड़ने पे इन दोनों के वड़गों का यूग 49 के स्क्वाइर के बराबर होगा ठीक है तो इसलिए ये भी पैथागोरस ट्रिक है तो आपका आंसर हो गया ये वाला ये वाला और ये वाला यानि कि 3, 4, 5, 6, 8, 10, 15, 36, 49 ठीक है नाइन निम्बर में देखत का प्रेक्षन करके छुटी भी संख्याओं को ग्यात करें तो यहां पर वैसे पहले से संख्या को लिखा गया है तुम चेक कर लेते हैं कि इसमें से कौन से सही है कौन से गलत है तो इसमें आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए यहां पर देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, सब क्या कहते ह है और यहां पर भी 2, 3, 4, 5, 6, देखिए 2, 3, 4, ठीक है 6, 7 तो अगर यह कुछ यहां पर नहीं दिया रहा था तो फिर भी आप अंदाजा लगा सकते थे कि यह सब भी क्रामागत संख्या है तो जब यहां पर 2 है 2 के बाद 3 है 3 के बाद 4 है तो 4 के बाद क्या हो जाएगा 5 ह हो जाएगा तो यह बिल्कुल सही है तो यहां पर क्या किया गया है एक गुना दो एक गुना दो करने से दो हो गया दो गुना तीन करने से 6 हो गया तीन गुना चार तीन गुना चार बाड़ा हुआ तो यहां पर चार गुना पांच कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा तो यह बिल्कुल सही है 5 गुना 6 करने से कितना होगा 30 होगा 6 गुना 7 करने से कितना होगा 42 होगा इसको देखिए यहां पर यह जो लास्ट वाला है जो बराबर के बाद है देखिए 2 के बाद 3 है 6 के बाद 7 है मतलब यहां पर जो है उसका एक अंग यहां बढ़ा दिया गया है यहां यहां पर है इतना 12 12 है तो यहां पर 13 20 21 30 31 42 है तो तो ठीक है तो यह हो गया आपका अब 10 नमर में है विसम संख्याओं के क्रमिक घटाओं की क्रिया द्वर्ण निमलिकी संख्याओं की जाच करें की कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग संख्या है जैसे तो पूर्ण वर्ग संख्या ये सभी संख्या है ठीक है जैसे कि 80 को देखिए कोई विसम वर्ग संख्या है तो कोई सम वर्ग संख्या है लेकिन पूर्ण वर्ग में से सब कि क्यासी देखिए यह का वर्ग है कि 9 कोना 9 करेंगे क्यासरी होगा 11 क mujeres करेंगे, तो 11 की किस होगा 12 12 करेंगे तो 144 होगा और 6,6 करने तो 36 हो जायेगा ठीक है तो यह दोनु हो गया आपका विसम वरसंख्या और यह वाला हो गया आपका संग्या 12 का éस्क्वायर है और शे का स्क्वायर है 12 reg संख्या होता है लेकिन हमें यह पूछ रहा है कि क्रमिक घटाओ की क्रिया द्वारा निमलखित संख्याओं की जाच करें तो चलिए हम जान लेते हैं कि क्रमिक घटाओ होता क्या है हम संख्याओं को माइनस करते जाना है और जब तक जीरो ना आये तब तक मैनस करना है ठीक है जैसे कि पर लुए दियान रखने सक्षक्रेंस विल्गेंसद kita होगा 40 फिर więc देखिए 1-ी इस प्लेक है फिर तीन मेनस किया फिर possible मैंस किया फ़िर फिर 1911 ओर फिर 23 and 15 ईश्वाइन में गटाई है साड़ी संक्षै झाल मछ द्यान रखना है और हमें तब तक गटाना है जब तक उसके लास्ट में जीरो ना आ जाए और जिस संख्या के लास्ट में जीरो ना आए तो समझ लिजेगा कि वह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है तो 81 को जब हम मैनस कर रहे हैं तो इसमें लास्ट में जीरो आ रहा है तो 81 क्या है तो ये साड़ी संख्या है पूर्ण वर्ग संख्या है जैसे कि मैंने आपको बताया एक 11 नंबर में देखिए निम्लिकी संख्याओं में से किन किन संख्या का वर्ग विसम संख्या होगा ये कौसन है तो इन में से मैं बताना है कि कौन-कौन संख्या का वर्ग विसम संख्या ह है तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने परहा था कि संसंख्या का वर्ग संसंख्या होता है और विसंसंख्या का वर्ग विसंसंख्या होता है ठीक है इतना द्रखना है आपको तो इन में से देखी कौन कौन सा समसंख्या और कौन सा विसमसंख्या है तो इसमें से एक और नौ ये दोनों है आपका विसमसंख्या एक और नो क्या है विसमसंख्या है छे और चार ये दोनों क्या है समसंख्या है तो विसमसंख्या का वर्ग विसमसंख्या होगा समसंख्या का वर्ग समसंख्या होग तो यह आपका विसम संख्यों का वर्ग है और यह 3249 यह आपका विसम संख्यों का वर्ग है 12 नमबर में है योग संख्या किये बिना योग फल ग्यात किजिए तो यहाँ पर आपको 1 से 11 तक संख्या दी गई है तो इसके लिए पहले हमें एक rule जानना होगा देखिए rule क्या है एक से लेकर लगातार n विसम संख्यों का योग n square होता है जैसे कि 1 प्लस 3 1 प्लस 3 यानि कि n का संख्या कितना है? 2 है 1, 2, तो 2 का संख्या कितना होगा? 4, फिर 1 से 5 1 प्लस 3 प्लस 5 है तो यहाँ पे 3 अंख है तो 3 का square करेंगे, 3 का square करने पे 9 होगा और इसी तरह से यहाँ पे 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 है तो n का संख्या यहाँ पे होगी है 4 तो 4 का square करेंगे तो 16 हो जाएगा और यहाँ पे है 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 तो यहाँ पर n का संख्या कितना हो गया 5 हो गया तो 5 का संख्या करेंगे तो 25 हो जाएगा इसी तरह से हम कर सकते हैं 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 11 ठीक है तो यहाँ पर n का संख्या कितना हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 6 हो जाएगा तो 6 का संख्या कर देंगे 6 का 10 कर हो जाएगा 36 तो इसी तरह से आपको 12 मर्का कॉसन बनाना है तो यहाँ पर भी है 1 से 11 तक 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 11 तो 6 है यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसका होता है N स्क्वाइड तो N है 6, 6 का स्क्वाइड करेंगे तो 36 हो जाएगा ठीक है तो यह हो गया आपका आंसर फिर इसके बाद है 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 51 मतलब 1 से 51 तक लगातार विसम संख्याओं का योग निकालना है इसमें थोरा सालाग आपको करना होगा देखिए 51 का क्या करेंगे 51 में हम 2 से भाग देंगे 51 में जब हम 2 से भाग देते हैं तो आपका 25 कुछ आएगा ठीक है लेकिन हमें 25 ही लिखना है 26 का स्कुएर करने का क्या मतलब हो 26 गुणा 26 करना है तो इसको गुणा करने के बाद याने कि जब हमारा आइगा वह मरा आउसर हो जाएगा तो जब हब 26 का स्कुएर करेंगे तो ें तो आपका आएगा से सोू छेसे सो हिट्रहेदरेगा ठीक है तो यह आपका एक आंसर हो गया और यह एक आंसर यानि कि फ़रस्ट नमर का ऊंसले आपका 36 और सेकेंड नमड को जर्टेशंड ।ि अब है एग प्लस तीन फांन साथ और लगातार 101 तक है तो यहाँ पर भी हमें ऐसे ही करना है जैसे हमने यहाँ पर किया देखिए 101 बटा 2 करेंगे और 101 में जो हम 2 से भाग देंगे तो हमारा आएगा 50 दिसमलग कुछ आएगा तो 50 को हमें सिर्फ लेना है 50 में हमें 1 जोर देना है 50 प्लस 1 51 हो गया 51 का फिर हमें स्क्वाइर करना है 51 का स्क्वाइर करेंगे तो हमारा आजाएगा 2601 आएगा तो यह आपका हो गया तीसरे नमबर का अंसर थर्ड नमबर का अंसर हो गया 2601 यह आपका दूसरे नमबर हो गया यह पहला नमबर हो गया तक विशम संख्यों का योग निकालना है तो तो एक से किस तक में कितनी विशम संख्या आती है हम यहाँ पर लिख के पता लगाते हैं आप बिना लिखे भी पता लगा सकते हैं कि इसमें एक से किस तक में कितनी विशम संख्या हैं एक के बाद तीन होगा तीन के बाद पांच 7, 9, 11, 15, 19 और 21 तो इस तरह से आपका टोटल हो जाएगा 11 विसमसंख्या ठीक है 11 विसमसंख्या होगा तो हम 11 का क्या करेंगे 12 करेंगे 12 करेंगे तो आपका हो जाएगा 121 ठीक है 121 होगा लेकिन 121 आपका निकल गया एक से 21 तक लगातार विसमसंख्यों का योग लेकिन हमें निकलना है 7 से 21 तक यहाँ पर 7 से स्टार्ट है हम जो रूल जानते हैं उसमें हम एक से लगातार विसमसंख्यों का योग निकालते हैं लेकिन यहाँ पर 7 से दिया गया है तो अब हम यहां पर क्या करेंगे कि 7 तक जितनी भी विसम संख्या है उसका वर्ग हम इसमें घटा देंगे जैसे कि देखिए 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो यहां पर कितनी विसम संख्या है 1, 2, 3, 7 तो यहां पर है ही, कॉस्टन में तो साथ है ही, इसलिए हम इसको नहीं अटाएंगे तो 1 से 7 तक में आपका 3 विसम संख्या हो गया, तो कितना लिखेंगे हम, 3 विसम संख्या है और यहां पर हो जाएगा 1 और यह 1, यानि कि 112 आपका आंसर हो गया, 4 नमबर का, ठीक है आई होब आपको यह कॉस्टन समझ में आ गया होगा, पहले हमने 1 से 21 तक का विसम संख्या का योग निकाला फिर उसमें से हमने 1 से 7 तक में जितनी विसम संख्या है आती है, उसको हमने माइनस कर दिया तो हमारा आंसर आ गया, चलिए next question देखते हैं next question है हमारा, निमलिखित संख्याओं के वर्गों के इकाई के अंग क्या होंगे हम कैसे पता लगाएंगे कि इन संख्याओं के वर्गों के इकाई अंग क्या होंगे यहाँ पे देखिए, 25 है, तो इसके इकाई अंग का हम वर्ग करेंगे ठीक है, देखिए, 5 है, तो हम 5 का वर्ग करेंगे, 5 गुना 5 कितना हो जाएगा, 25, तो 25 के लास्ट में क्या है, 5 है, तो जब हम 25 का स्क्वाइर करेंगे, तो उसके लास्ट में भी 5 होगा, तो इसका अंसर, फर्स नमर का अंसर होगी आपका, 5, ठीक है, इसी तरह से आपको साड़े कॉसन को बनाना है, जैसी कि सेके नमर में है, 64, तो हम में 4 का स्क्वाइर करना है, 4 का स्क्वाइर करेंगे, तो 16 होगा, और 16 के लास्ट में क्या है, 6 है, जब हम 64 का स्क्वाइर करेंगे, तो उसके लास्ट में भी 16 ही आएगा, तो तो इसके लास्ट में भी 4 ही आएगा, और बाकी की कॉसन में भी वैसे ही करते जाएगे, 9 का स्क्वार करेंगे तो 81 होगा और 81 के लास्ट में क्या है एक है तो इसके लास्ट में भी जब इसका वर्ड करेंगे तो इसके लास्ट में भी एक ही आएगा 5423 है तो 3 का स्क्वाइर करेंगे तो 3 का स्क्वाइर करने पर 9 होगा फिर यहाँ पर 7 है लास्ट में 7 है 7 का स्क्वाइर करेंगे 7 गुना 7 तो 49 होगा तो 49 के लास्ट में है 9 तो जब इसका स्क्वाइर करेंगे तो इसकी लास्ट में भी 9 ही होगा फिर है 5,430, तो 8 का इस्क्वार करेंगे, तो 8 गुना 8, 8 का स्क्वार, तो 8 का स्क्वार हो जाएगा 64, 64 के लास्ट में है 4, तो इसके वर्ड के लास्ट में भी 4 ही होगा, फिर यहाँ पर है 0, तो 0 है, तो 0 का स्क्वार करेंगे तो कितना होगा, 0 ही होगा, फिर यहाँ पर 6 ह है तो 6 का स्क्वार करेंगे 6 का स्क्वार करेंगे तो आपका हो जाएगा छतिस होगा तो चतिस के लाश्ट में है छे तो इसका अंसर हो गया छे तो फॉर्स नमर का अंसर पांच सेकेंड का छे और थर्ड नमर का अंसर चार और चार नमर का यानि फॉर नमर का अंसर हो आई होप आपको ये कॉसन अच्छे से समझ में आ गया होगा चलिए हम इस एक्सरसाइज का लाश्ट कॉसन देखते हैं कॉसन है निमलिकित संख्याइं असपष्ट रूप से पूर्ण वरग संख्याइं नहीं हैं इसका कारण दीजिए दोस्तो वैसे तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि कौन सी पूर्ण वरग संख्याइं होती और कौन सी नहीं इसका पता हम कैसे लगाते हैं इसको भी हमने जाना था एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं जिस संख्या के अंत में 2, 3, 7, 8 हो तो वह संख्या पूर्ण वरग संख्या नहीं होता है जैसे कि 427 है इसके लास्ट में 7 है 328 इसके लास्ट में 8 है 162 162 के लास्ट में 2 है 513 इसके लास्ट में 3 है तो ये सारी संख्या पूर्ण वरग संख्या नहीं है अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि इसमें से कौन सी पूर्ण वर्ण संख्या है और कौन सी नहीं है तो इसके last में 2 है तो ये पूर्ण वर्ण संख्या नहीं है इसके last में 7 है तो ये भी पूर्ण वर्ण संख्या नहीं है last में 8 है तो ये भी नहीं है लास्ट में तीन है तो यह भी पूर्णवर्ग संख्या नहीं है जीरो का हम रहने लेते हैं जीरो का हम बात में देखें हैं फिर यहां पर इसके लास्ट में दो है तो यह भी पूर्णवर्ग संख्या नहीं है अब यहां पर जीरो वाला बच गया तो यह वाला भी हमने परहा था कि वैसी संख्या जिसके लास्ट में जीरो का अंग विसम संख्या में हो जैसे कि 25,000 है तो यहां पर जीरो कितना है तीन है तो तीन विसम संख्या होता है इसलिए यह पर भी पूर्ण वर्ण संख्या नहीं है यहां पर भी एक जीरो है तो यह भी पूर्ण वर्ण संख्या नहीं है दोस्तों यहां पर बोल रहा है कि इसका कारण दीजिए यह सब पूर्ण वर्ग संख्या क्यों नहीं है तो इसके कारण में आप लिक सकते हैं कि यह पूर्ण वर्ग संख्या इसलिए नहीं है क्योंकि इसका वर्ग हम नहीं निकाल सकते हैं हम जिस संख्या का वर्ग मूल निकाल सकते हैं, जिसका पूरा पूरा वर्ग मूल निकलता है, वही संख्या पूर्ण वर्ग होता है, और जिस संख्या का वर्ग मूल हम नहीं निकाल पाते हैं, जिसका वर्ग मूल डैसिमल में आता है, वो पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होता है जिसका हम वर्ग मुल निकाल पाते हैं पूरा पूरा उसी को हम पूर्ण वर्ग संख्या कहते हैं तो फ्रेंड्स एक्सरसाइज 5.1 यहां पर कम्प्लीट हो चुका है नेस्ट वीडियो में हम नेस्ट एक्सरसाइज पढ़ेंगे यह वीडियो लगी हो तो वीडियो को